नौकरी के नाम पे तरह तरह का ठगी हो रहा है। आजकल एक प्रचलन चला है कि बारह हजार पंद्रह हजार रुपया दीजिए, आपको मिनी आंगनवाड़ी में टीचर का नौकरी दे देंगे। जी हाँ, हमारे सामने में एक आप यहाँ सबसे पहले तस्वीर बोर्ड यहाँ बैनर देख रहे होंगे, इनको जरा जूम करके दिखाइए। सबसे पहले आप लोगों को बहुत बड़ा खुलासा हम दिखाने जा रहे हैं, बहुत बड़ी जानकारी देने जा रहे हैं। ये हमारे सामने जो महिला हैं, ये बारह हजार का ठगी का शिकार हो गई है, इनका ही कहना है, ये ये हम नहीं कह रहे हैं। बाकी तमाम सच्चाई क्या है हम आपको आज दिखाएंगे और बताएंगे। ये देखिए, pratiti child education करके ये कोई जो है फाउंडेशन है, ये संस्था है और यहाँ पर जो है आज से 11 महीना पहले एक सेंटर खोला जाता है, कहा जाता है कि मिनी आंगनवाड़ी खोल रहे हैं और वहाँ पे इनको जो है इस महिला को नौकरी दिया गया था, लेकिन आज इनका नौकरी वो है कि नहीं है, आज ये टीचर है कि नहीं है, इसको पेमेंट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, तमाम जानकारी आपको हम देंगे। इससे पहले आपको मैं बता दूं कि अभी मैं मौजूद हूं बिहार के मधेपुरा जिला के चिकनी फुलकहा में और आप DnY News देख रहे हैं। आइए पूरी सच्चाई क्या है हम जानते हैं इनसे। क्या नाम हुआ आपका?
मीरा कुमारी।
तो ये यहाँ पे सेंटर खुला था ना, कितने दिन पहले खुला था?
जी सर। कितने दिन? बारह जुलाई से खुला था।
12 जुलाई 2023, यानी कि आ, कितना 10-11 महीना हो गया।
जी सर। ग्यारह महीना हो चुका है, बारह महीना का आसपास में।
अच्छा अच्छा, तो ये इसी संस्था में आपको जॉब मिला था टीचर का।
जी सर।
संपर्क कैसे हुआ, कौन कैसे क्या पता चला आपको?
पता चला फॉर्म भरने के लिए आया था गाँव गाँव।
अच्छा,
मोटरसाइकिल से आए थे दो आदमी।
ऐसे ही डायरेक्टली अचानक आ गया
अचानक आ गया जो फॉर्म भरिएगा इसमें।
यहाँ पे आपके आके दरवाजे पे आ गया, बोला नौकरी आया है।
जी सर, सभी को बोला था एक वार्ड से एक के एक को लेते हैं, फॉर्म भरिए तब परीक्षा होगा, ट्रेनिंग हुआ, फिर से परीक्षा होगा, पास कीजिएगा तो बारह हज़ार तेरह हज़ार रुपया लेंगे, साढ़े बारह हज़ार नौकरी देंगे, पाँच पाँच साल रहेगा, अच्छा से चलाइएगा तो दस साल रहेगा।
हम्म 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 अच्छा हम्म अच्छा
बच्चा लोग को पेंशन देंगे, सलेट देंगे, पंद्रह से बीस बच्चा को पढ़ाइए।
हम्म। अच्छा, शुरुआत से थोड़ा बताइए, जब वो लोग आया यहाँ आपसे संपर्क हुआ, उसके बाद क्या क्या हुआ, आपका एग्जाम भी हुआ, ट्रेनिंग हुआ, क्या क्या हुआ बताइए।
सर वो आया, फॉर्म भर करके लेकर के चला गया।
हाँ।
चला गया तो एक महीना हुआ, अप्रैल में आया आया फॉर्म भरे हम तो मार्च में वो फिर आया मेरे घर पे, आप फ़ोन किया था तो चलिए ऑफिस है, मतलब से काट दिया, जो एडमिट कार्ड दिया था, एडमिट एडमिट कार्ड दिया सारा, मतलब से मेरे पास उसका सबूत है।
हम्म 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 अच्छा, हम्म ऑफिस कहाँ पे है इसका?
ऑफिस इसका है सुपौल में।
अच्छा, कौन कौन सर को अभी तक पहचानते हैं आप?
पहचानते हैं मनीष सर को तो बहुत अच्छा से पहचानते हैं।
अच्छा।
उसमें उससे पहले था जो दिलखुश सर था, दिलखुश रिटर्न हो गया।
हाँ। अच्छा, तो फॉर्म भरने के बाद आप लोग का एग्जाम भी हुआ था,
जी सर, एग्जाम हुआ, फॉर्म भरे, उसके बाद बोले ट्रेनिंग भी हुआ, सहरसा में हुआ था,
ट्रेनिंग भी हुआ, कहाँ पे हुआ था? आ, इधर ऑफिस कहाँ पे है?
ऑफिस है सुपौल में, पूर्णिया में।
तो आपका जो हुआ होगा सुपौल से हुआ होगा ना?
नहीं सर, सहरसा में हुआ था।
अच्छा, सहरसा सारा चीज हुआ था।
जी सर।
अच्छा, तो ट्रेनिंग के बाद जो है यहाँ पे क्या हुआ फिर सेंटर खोल दिया गया?
उद्घाटन हुआ ग्यारह तारीख को, और बारह तारीख से बोला जो बच्चा लोग को पढ़ाना है कल से।
हम्म। हम्म हम्म।
तो कल ठीक बोले जो ठीक है हम पढ़ाएंगे, कितना बच्चा को पढ़ाएंगे, वो तो बोला था ऑफिसे में समझा दिए थे, से पंद्रह से बीस बच्चा को पढ़ाना है, तो हम पंद्रह से बीस बच्चा को पढ़ाना शुरू कर दिए।
अच्छा। हम्म। अच्छा, ये सेंटर जो खोला गया, क्या सेंटर, क्या सेंटर है ये, क्या चीज का सेंटर?
बोला जो ये है ekal vidyalay है, इसमें पेमेंट देंगे।
हाँ हाँ।
और बोले, हम बोले सर इसमें
आपको नौकरी कौन सी नौकरी मिली थी? टीचर की?
टीचर, मैं जी सर टीचर की नौकरी दिए थे मनीष सर।
अच्छा, तनख्वाह?
तनख्वाह सर तीन हज़ार।
अच्छा, जो पूरा प्रक्रिया हुआ था, फॉर्म भराया, ट्रेनिंग लिया, तो पैसा वैसा भी लगा था?
जी सर, बस साढ़े बारह हज़ार रुपया दिए थे।
साढ़े बारह हजार रुपया लग गया।
जी सर, हज़ार रुपया हमको जाने आने का तो खर्च हुआ,
अच्छा, ओ देख सकते हैं, यही जो है, यही इसी तरह से।
ज्वाइनिंग चार्ज दिए थे।
और आपको ये भी जानकारी दे दें कि इस जगह पे जब सेंटर खुल रहा था तो हम लोगों को पता चला था, और उस टाइम में भी हम लोग आए थे, खबर चलाए थे, आप dny news पर देख सकते हैं। लेकिन उसके बाद से बहुत जगहों से हम लोगों को फ़ोन आने लगा, शिकायत आने लगा कि जो सेंटर खुला था, जो ekal vidyalay जो सेंटर खुला था, जो टीचर का, जो शिक्षक शिक्षिका का जो नौकरी दिया गया था, अब वो नौकरी का कोई अता पता नहीं रहा है, अब उसको तनख्वाह भी नहीं मिल रहा है। अच्छा, अभी जो है सेंटर चल रहा है कि नहीं चल रहा है?
नहीं सर, एक डेढ़ महीना से हम बंद किए हैं, बंद किए हैं।
क्यों बंद कर दिया?
पेमेंट एक बार आया, दस महीना हो चुका तो एक बार आया, बोला जब हम फोन करते थे सर एक ही महीना का पेमेंट दिए और पेमेंट का कब दीजिएगा, तो बोला ठीक है मैडम एक सप्ताह के बाद जो सारा पेमेंट जितना रुका हुआ है ना, मनीष सर बोला जो दे देंगे।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म।
तो कल सर कल, बोले हम जो ठीक है सर एक सप्ताह
अच्छा, कितना तनख्वाह लगाया था?
तनख्वाह तो हम साढ़े बारह हज़ार रुपया लगाए, सैलरी तीन हज़ार सर महीने महीना बोला था देंगे मैडम लोग को,
नहीं नहीं, आपको सैलरी कितना लगाया था? अच्छा अच्छा। हाँ, तो बस अभी तक में ग्यारह महीना में एक ही महीना का तनख्वाह दिया है।
एक ही महीना का दिए। और जब इधर हम फोन किए पाँच छः रोज जो हुआ है मनीष सर को, तो हम बोले सर आपके ऊपर हम एफ आई आर करेंगे, आप जो ठग करके चले गए हैं कहीं पे, जितना मैडम लोग है लोकहा में है, बड़वारी में है, गम्हरिया में है और चिकनी फुलकहा में है, जितना है सभी को हम जमा करेंगे करके आ इकट्ठा हो करके हम जाएंगे आपके ऑफिस पे, अब है होगा तो हम एफ आई आर करेंगे, सभी अलग अलग एफ आई आर करेंगे।
हम्म हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
तो
अच्छा अच्छा, यानी कि आपको अब लग रहा है कि अब हमारे साथ ठगी हो गया है।
जी सर, हमको लग पूरा पता चल रहा है कि आज ये ठगी ही हो रहा है।
अच्छा, और सब जो सेंटर खुला होगा बगल अगल में, आपको तो मालूम होगा, क्या वो सब चल रहा है?
नहीं सर, सभी बंद अभी करके रखे हैं, किसी को नहीं दिए।
किसी को तनख्वाह नहीं मिल रहा है?
हमको तो एक बार दिए और सभी को एक बार नहीं दिए थे।
अच्छा अच्छा, तो देखिए भैया, बिहार में एक तो भारी बेरोजगारी है और इसी बेरोजगारी का फायदा उठाकर कुछ लोग जो है नौकरी के नाम पर तरह तरह का ठगी करते हैं। हालांकि हम अभी आरोप नहीं लगा रहे हैं और न ही इस संस्था पे हम आरोप लगा रहे हैं और न ही इसकी पुष्टि कर रहे हैं, लेकिन हम लोगों को जिस तरह से लगातार शिकायत आ रहा था, हम लोग यहाँ पे स्थल पर पहुँचे हैं फिर से, और जब इनसे सच्चाई जानते हैं तो सही में इनका बयान आप सुन रहे होंगे कि 11 महीना ये जो सेंटर है खुला हुआ हो गया और बारह साढ़े बारह हज़ार रुपया इसका लगभग उसमें लग भी गया है, लेकिन अभी तक मात्र एक तनख्वाह के नाम पे तीन हज़ार रुपया इसको मिला है। अभी भी आपका कितना माइनस में है, कितना पैसा घाटा में है आप?
घसा घाटा में अभी हम है पैंतीस चालीस हज़ार का घाटा में है।
यानी आपका पूरा तनख्वाह अगर जोड़ा जाए तो?
जोड़ा जाए तो पैंतीस चालीस हज़ार का तनख्वाह अभी घाटा में है। हम गरीब लोग हैं, इसमें जो दो घंटा हम समय दिए थे तो किस चीज़ के लिए दिए थे?
अच्छा। हम्म।
दूसरा काम हम करते थे तो उससे ज़्यादा हम कमा लेते।
एक तो आपका पैसा भी गया नौकरी लेने के चक्कर में, और जो समय दिए, जो बच्चों को पढ़ाए, समय दिए, वो तनख्वाह भी अभी डूबा हुआ है।
जी सर। डूबा हुआ है तो उसमें क्या करेंगे सर? मनीष के ऊपर हम जो कानून होगा वो तो हम करेंगे, क्यों तो वही।
अच्छा, प्रशासन को क्या कहना चाहिएगा? ऐसे ऐसे संस्था पर, ऐसे ऐसे लोगों पर कार्रवाई होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
होना चाहिए सर।
तो देखिए भैया, यही सच्चाई है और क्या है जो है आप सुन ही रहे हैं सामने में। बाकी जो है एक बार और दिखा दीजिए, ये बैनर अभी भी लगा हुआ है, देख सकते हैं। ये <clears throat> एकल विद्यालय के नाम पे जो है pratiti child youth welfare foundation करके ये एक संस्था है और शिक्षिका का नाम भी दिया हुआ है। देखिए मीरा कुमारी, यही मीरा कुमारी है, चिकनी है, केंद्र नंबर सैंतालीस निन्यानवे, मोबाइल नंबर आपका है क्या ये?
जी सर, मेरा है।
ये इनका मोबाइल नंबर भी दिया हुआ है, जरा जूम करके दिखा दीजिएगा। और भी किसी के साथ अगर ठगी हुआ होगा तो वो इनसे भी संपर्क कर सकते हैं। ये लोग अपना जो आपस में है ये मिलकर जो है कहीं शिकायत कर सकते हैं। सारा ब्यौरा इस पे दिया हुआ है, लेकिन आज जो है इस संस्था का कहीं आता पता नहीं है। कभी ऑफिस पे गए हैं क्या?
हम तो नहीं गए हैं एको बार, मेरा ससुर जी गए थे।
अच्छा, फोन उन करते हैं, क्या बोलते हैं?
जी फ़ोन हम करते हैं सर, आठ रोज या दस रोज पे, सप्ताह रोज पे जो हम करते रहते हैं मनीष सर को, तो रिसीव नहीं करते हैं।
हम्म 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 अच्छा।
पाँच पाँच बार, छः बार, आठ बार, दस बार, दूसरा तीसरा नंबर से हम करते हैं तो एको बार नहीं रिसीव करता है।
हम्म हम्म फोने नहीं उठाता है।
फ़ोन नहीं उठाता। जब फ़ोन उठाता है तो बोल बोलता है क्या जो क्यों इतना परेशान करती है, जब आपको हम बोल दिए एक बार एक सप्ताह में जाएगा तो क्यों परेशान कर रही है। नहीं, दस महीना जब हुआ था तब बोले थे वो, अभी एक महीना ये जो है सो बेसी हुआ है।
अच्छा, देख सकते हैं यही सच्चाई है। और नौकरी लेने का जो भूत आप लोगों को चढ़ता है तो सावधान हो जाइए। बिहार में एक तो बेरोजगारी है ही और नौकरी के नाम पे भारी ठगी हो रहा है। कई जगहों पर ऐसी ऐसी संस्थाएं जो है वो दिन प्रतिदिन एक्सपोज हो रहा है, उसका खुलासा हो रहा है। और बहुत इससे पहले भी आप लोग एक वीडियो देख लीजिएगा DnY News पे, सुपौल में एक संस्था, एक और ऑफिस था, वहाँ पे कई महिलाओं को बुलाकर ट्रेनिंग दिया जा रहा था, लेकिन महिलाओं का शिकायत था कि दस हज़ार बारह हज़ार करके वसूली किया जा रहा है, पैसा लिया जा रहा है नौकरी के नाम पे। DnY News पे वो वीडियो भी पड़ा हुआ होगा, आप लोग जाकर देख सकते हैं। बाकी इस संस्था का हम पुष्टि नहीं कर रहे हैं सही है या गलत है, जो ग्राउंड की सच्चाई है वो हम आपको दिखा रहे हैं। क्या आपके भी गांव में, आपके भी पंचायत में, प्रखंड में, आपके भी जिला में इस तरह का संस्था आती है और क्या नौकरी के नाम पे इस तरह से ठगी होता है? अगर होता है तो कमेंट करके आप लोग बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि लोग सतर्क हो, लोग समझदार हो, लोग जागरूक हो और ऐसे ऐसे संस्था के चक्कर में लोग नहीं पड़े और ठगी का शिकार नहीं हो। बाकी आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। लगातार खबरों के लिए बने रहिए DnY News के साथ। धन्यवाद।